Government of Jammu and Kashmir services selection board की तरफ से यानी कि जेकेएसएसबी की तरफ से होम डिपार्टमेंट में सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है। Total 800 number of vacancies है। यहाँ पे मेल एंड फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं और गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए या करियर रिलेटेड वीडियो में इंटरेस्टेड हैं आप, देन आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। ये कंप्लीट आपका पीडीएफ है नोटिफिकेशन का। सो, इस पीडीएफ का लिंक अगर आप चाहो तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि जेकेएसएसबी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं क्या क्या चीज़ें गिवन है। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं होम डिपार्टमेंट में सब इंस्पेक्टर पोस्ट है। टोटल 800 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। एप्लीकेशन आपका 10 नवंबर 2021 से स्टार्ट होगा। एक महीने आपको मिलेंगे एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए। 10 दिसंबर 2021 आपकी लास्ट डेट रहेगी अप्लाई करने के लिए। ऑनलाइन मोड में आपको अप्लाई करना है। जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं उनके पास यहाँ पे जम्मू कश्मीर का डोमिसाइल होना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे Age Limit दिया गया है तो फर्स्ट जनवरी 2021 ये जो डेट दी गई है इसके अकॉर्डिंग आपको देखना होगा। मिनिमम 18 ईयर्स है एंड मैक्सिमम 28 ईयर्स है। बाकी यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी के लिए सेम Age Limit दी गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सर्विस पुलिस पर्सनल के लिए मैक्सिमम 30 इयर्स Age Limit दी गई है। इसके अलावा यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग चेक कर सकते हैं। और आगे देखते हैं यहाँ पे Qualification के बारे में दिया गया है। तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया है किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी फील्ड से, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यहाँ पे दिया गया है फाइव फिफ्टी रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फ़ी रहेगी। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं देन फोर हंड्रेड रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फ़ी रहेगी। ये जो आप फ़ी पेमेंट करेंगे ये ऑनलाइन मोड में ही होगा। नेट बैंकिंग, क्रेडिट या डेबिट कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं और ऑनलाइन मोड में ही आप फॉर्म को भी फिल करेंगे। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन क्या है तो ये आपको बाद में बताया जाएगा। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें यानी कि जो रिटन एग्जामिनेशन है आ, उसका पैटर्न क्या रहने वाला है, उसमें आपका टोटल जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो objective and multiple choice questions होंगे। Zero point two five negative marking होगी और सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही आप ये रिटन एग्जामिनेशन दे सकते हैं। सो सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो Syllabus के बारे में आपको सेपरेट बताया जाएगा। जेकेएसएसबी के वेबसाइट पे ही आपको नोटिफाई किया जाएगा Syllabus के लिए और बाकी फर्दर जो भी डिटेल्स होंगी आप इसी के वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड भी यहाँ पे देखा जाएगा तो मेल एंड फीमेल के लिए यहाँ पे सेपरेट दिया गया है। मेल की बात करें तो height five feet six inches minimum होना चाहिए, chest thirty two inches unexpanded and thirty three and half inches expanded. Female candidate के लिए five feet two inches minimum height होगा और जो भी कैंडिडेट गोरखा कम्युनिटी से बिलोंग करेगा उनके लिए यहाँ पे हाइट में टू इंचेस का रिलैक्सेशन होगा, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट इस फिजिकल स्टैंडर्ड को फुलफिल करेगा वो Physical endurance test के लिए अपीयर हो सकता है। तो Physical endurance test की बात करते हैं, यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए दिया गया है लॉन्ग रेस में sixteen hundred metres in six and half minutes, ठीक है। साढ़े छः मिनट्स में आपको सोलह सौ मीटर्स कंप्लीट करने होंगे और पुशअप्स के लिए ट्वेंटी पुशअप्स जिसमें अप एंड डाउन दोनों आ, को एक माना जाएगा। सो, इसी तरीके से फीमेल कैंडिडेट के लिए वन थाउजेंड मीटर्स कंप्लीट करने होंगे सिक्स एंड हाफ मिनट्स में और यहाँ पे फीमेल के लिए शॉर्ट पुट होगा फोर्टीन एंड हाफ फीट जिसमें आपको तीन अटेम्प्ट्स दिए जाएंगे। इसके अलावा एक सर्विसमैन को Physical endurance test में रिलैक्सेशन मिल जाता है। इसके लिए मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं अप टू थर्टी ईयर्स के लिए कोई भी रिलैक्सेशन नहीं है, but thirty to forty years candidate के लिए यहाँ पे सिक्सटीन मीटर्स को सेवन एंड हाफ मिनट्स में ही कंप्लीट करने होंगे और पुशअप्स यहाँ पे देख सकते हैं सिक्सटीन पुशअप्स करने होंगे। अबव फोर्टी ईयर्स कैंडिडेट के लिए एट एंड हाफ मिनट्स दिया गया है सिक्सटीन हंड्रेड मीटर्स रन करने के लिए, यानी कि जो लॉन्ग रेस होगा उसके लिए, और पुशअप्स यहाँ पे ट्वेल्व दिया गया है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप फीमेल कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया गया है, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो, जितने भी एक्स सर्विसमैन हैं उन सभी को Written Test पास करना कंपलसरी है और इसके बाद जो आपका Physical standard test है वो भी फुलफिल करना रिक्वायर्ड है, ठीक है। उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है जिसमें आपका physical and medical fitness check किया जाता है। तो मेडिकल एग्जामिन किया जाएगा आपको और उसके बाद बेसिकली ये एसएसबी के द्वारा किया जाएगा। एंड सिलेक्शन की अगर हम बात करें तो आपका जो रिटन एग्जामिनेशन है उसके बेसिस पे ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो फाइनल जो कट ऑफ होगा वो रिटन एग्जामिनेशन पे बेस्ड होगा। So physical standard test and physical endurance test आपको क्वालिफाई करना होता है। जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनता है वो सिर्फ और सिर्फ रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे होता है। तो जैसे ही आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं Physical endurance test के लिए और PST के लिए, तो उसके बाद बेसिकली आपको दो चीज़ें ले जानी होती है। एक तो आपका दो फोटोग्राफ होना चाहिए आपके पास पासपोर्ट साइज़, एंड आपके पास ओरिजिनल फ़ोटो आईडी प्रूफ होनी चाहिए। तो फ़ोटो आईडी प्रूफ के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। और इसके बाद फाइनली आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। तो कौन कौन से Documents रिक्वायर्ड रहेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ Documents. कोई भी डाउट है JKSSB से रिलेटेड, यहाँ पे जो सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए जो वैकेंसी आई है 800 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है, तो JKSSB का जो वेबसाइट है उसे चेक करते रहिएगा फर्दर अपडेट के लिए। और आप चाहो तो कमेंट भी कर सकते हैं जो भी डाउट है आपका इस जॉब वैकेंसी से रिलेटेड। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much and take care.